जम्मू कश्मीर भारत को संवैधानिक रूप से मिल गया है, लेकिन जम्मू एंड कश्मीर में अभी भी कई चीजें ऐसी हैं जो लोगों को उपलब्ध नहीं हैं। उन्हीं मांगों को लेकर दिल्ली के पहाड़गंज में नेशनल पेन्थर्स ट्रेड यूनियन ने धरना प्रदर्शन किया, जिसमें नेशनल पेन्थर्स ट्रेड यूनियन के जनरल सेक्रेटरी सेवा सिंह बाली ने कहा कि जम्मू एंड कश्मीर को राज्य का दर्जा दिया जाए, फोर इंटरनेट की सुविधाएँ दी जाए, जम्मू कश्मीर के सभी बेरोजगार डेंटल सर्जनों को अवशोषित करें, बिजली के बिल को तीन से घटाकर एक सौ आठ प्रति माह करें और साथ ही जम्मू कश्मीर एंड लद्दाख में पैंतीस हजार एस को न्याय दिलाने की भी मांग की। सेवा सिंह बाली ने कहा कि अगर सरकार उनकी मांगे पूरी नहीं करेंगे तो वह कोर्ट में याचिका दायर करेंगे और अपने प्रदर्शन को इसी प्रकार जारी रखेंगे। इस प्रदर्शन में नेशनल पेन्थर्स ट्रेड यूनियन के सभी कार्यकर्ता और पदाधिकारी भी शामिल हुए, जिन्होंने सरकार को मांगे पूरी करने की अपील की।
जम्मू कश्मीर में रियासत का दर्जा। जम्मू कश्मीर में रियासत का दर्जा। जम्मू कश्मीर में रियासत का दर्जा।
हमारे जम्मू कश्मीर और लद्दाख और हिमाचल के जो बेसिक मुद्दे हैं उनको लेकर हम दिल्ली में आए हैं और काफ़ी दिनों से मैं यहाँ पर हूँ। और जैसे आप सभी जानते हैं कि जम्मू कश्मीर में पिछले साल जब हमारा 2019 में जब 370 आर्टिकल 370 और 35 ए को हटाया गया तो उसके बाद हमारे जम्मू कश्मीर के साथ एक इतनी बड़ी ट्रेजडी हुई। दफ़ा 370 हटने से या 35 ए हटने से हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ा, मगर जो हमारे साथ एक विश्वासघात हुआ हमारे जम्मू कश्मीर के साथ, जैसे हमारी 200 साल पुरानी जो रियासत का दर्जा था उसको हटा के यूटी में बदल दिया गया, जिससे हमारे जम्मू कश्मीर के लोग अपने आप को लावारस समझ रहे हैं। तो हमने हमारे जो चीफ पैटर्न हैं प्रोफेसर भीम सिंह जी, उन्होंने प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को कुछ दिन पहले एक स्ट्रांग लेटर लिखा था और उसमें यही डिमांड की, की गई थी कि हमारे जम्मू कश्मीर में जो रियासत का दर्जा जो हटाया गया है उसको फौरी तौर पर बहाल किया जाना चाहिए और जम्मू कश्मीर में फौरी तौर पर डिलिमिटेशन होनी चाहिए और उसके बाद इलेक्शन कराए जाने चाहिए, जिससे वहाँ के लोगों को नुमाइंदगी जो है वो मिल सके। और साथ में मैं बताना चाहूँगा कि जब से दफ़ा 370 और 35 ए हटाया गया है तब से लेकर आज तक हमारे जम्मू कश्मीर में 4G internet से लोगों को महरूम रखा गया है, जिसमें आप देख सुना होगा कि कोविड 19 के दौर में हमारे बच्चों की क्लासेस जो हैं ऑनलाइन ली गई। और हमारा और सबसे बड़ी जो नाइंसाफ़ी मैं आपको जानकारी में बताना चाहूँगा कि जो रिचार्ज हमसे करवाया जाता है वो 4G का करवाया जाता है और फैसिलिटी हमें प्रोवाइड की जाती है 2G Jammu Kashmir में। ये एक ज़मीनी सतह के जो लोग हैं, जो डिज़र्विंग लोग हैं, जो अपने हक से महरूम हैं, 24 घंटे ड्यूटी करने के बाद मात्र two hundred rupees per day salary देना वो मिनिमम वेजेस एक्ट की खिलाफ वर्जी है, तानाशाही है, अंग्रेज़ों की हुकूमत से भी बढ़कर जुल्म है। और 24 घंटे और कहीं हमारे एस पी भाई जो कश्मीर में, जम्मू में अलग अलग ज़िलों में शहीद हो चुके हैं। जम्मू कश्मीर और हिमाचल की सरकारों को टस से मस नहीं होता है और तभी हम मजबूर होके अब हम यहाँ पर इस स्टेज पे पहुँचे हैं कि कल या मंडे को हम सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में एक रिट पिटीशन फाइल कर रहे हैं in favour of SPOs Jammu Kashmir, Ladakh and Himachal Pradesh, ताकि उन लोगों को इंसाफ मिले। हमारे जम्मू कश्मीर में जो बिजली का बिल है, छः महीने पहले, साल पहले एक सौ आठ रुपये आता था, वही बिल आज तीन सौ पचहत्तर रुपये कर दिया गया है। वहाँ के गरीब लोग हैं, तकरीबन 90 परसेंट हमारे पहाड़ी इलाके हैं, उनके लिए तीन सौ पचहत्तर रुपया पर मंथ ना वहाँ पर फ्रिज इस्तेमाल होता है, ना वहाँ पर फैन इस्तेमाल होता है, ना वहाँ पर किसी किस्म की ज़्यादा बिजली इस्तेमाल होती है। तो आज उनको तीन सौ पचहत्तर रुपया मतलब बिजली आए या ना आए, जैसे सर्दियों में हमारा बर्फ़बारी होती है तो तीन चार महीने बिजली होती ही नहीं है, बिल बराबर आता है। हम ये भी डिमांड करना चाहते हैं जो हमारे पावर मिनिस्टर हैं ये दिल्ली में, जो हमारे हिंदुस्तान के बिजली मंत्री हैं, उनसे ये गुजारिश करेंगे कि जम्मू कश्मीर की सरकार को हिदायत दी जाए कि मात्र 108 रुपया जो पुराना पहले बिल आता था वही बिल जम्मू कश्मीर के लोगों को आना चाहिए। और गवर्नमेंट से अगर हो सके तो जम्मू कश्मीर के तमाम इलेक्ट्रिक जो जिनके बिल हैं उन, उनको एक साल का किराया जो है माफ़ कर दिया जाना चाहिए, क्योंकि जम्मू कश्मीर के लोग बहुत अरसे से सफ़र कर रहे हैं।
पिछले 22 सालों से हमारे डिस्ट्रिक्ट चंबा के जो बॉर्डर एरिया है, जम्मू कश्मीर से संबंधित जो बॉर्डर एरिया है, वहाँ पे हमारे एस पी ओ जो हिमाचल हिमाचल के पुलिस डिपार्टमेंट के अंडर जो काम कर रहे हैं, जो सेंट्रल गवर्नमेंट की ओर से रखे गए हैं, जम्मू कश्मीर के बेसिस पर ही उनको रखा गया है नाइन्टी एट नाइन्टी नाइन में। जो पुलिस के जवानों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर पिछले बाईस सालों से काम कर रहे हैं और चाहे वो डे नाइट जैसे नाकाबंदी हो, गश्त पेट्रोलिंग हो या मंदिर मेला ड्यूटी हो, हर क्षेत्र में अपनी महत्वपूर्ण सेवा दे रहे हैं। अभी हाल ही में कोविड नाइन्टीन में हमारे जो थाना चौकी में पोस्टों से मतलब स्पेशल लोगों को डिप्यूट करके थाना चौकी से अपने पूरे इलाके में मतलब कोविड नाइन्टीन में बेहतर सेवाएं दी है, जिनको बोलते हैं, लोगों ने भी इसकी सराहना की है कि भाई बहुत ही सराहना की है, मतलब फूल मालाओं से इलाके में जब गए ड्यूटी के गए तो उन्होंने फूल मालाओं से उनका स्वागत किया गया। एस पी ओ ने बहुत ही अच्छा काम किया। बावजूद इसके आज मैक्सिमम हमारे जो एस पी ओ हैं, पाँच सौ एस पी ओ जो डिस्ट्रिक्ट चंबा और लाहौल स्पीति में है, आज रिटायरमेंट के दौर में पहुंच चुके हैं। बड़े दुख की बात है, मात्र छः हज़ार में किसी के बच्चे शादी ब्याह के लायक लायक हो गए, किसी के बच्चे दसवीं बारहवीं भी पढ़ के आगे ट्रेनिंग करें, तो क्या छः हज़ार में वो ट्रेनिंग कर पाएंगे? क्या वो छः हज़ार में अपने बच्चों को पढ़ा लिखा पाएंगे?
Bureau report, the Delhi Today.